आप सभी का ये था होगी अभिवादन आपके अपने इस यूटूब चेनल हिंदी वाले माडशा पर मैं भिनो सरोवा आपका हार्दिक स्वागते करता हूं बसो आज हमें उच्च माद्यमिक वोर्ड पर एक से आ 2021 वाइस के लिए कश्चा बार है कि विसी हिंदी अनिवारिय के एक प्रकरण पारिवास एक सब्दावली पर बात करेंगे जिसका अंक भारे दो रहेगा कितने नंबर के अंक प्रसंद आने वाले हैं दो नंबर के हिंदी अनुआदे वहाँ अपने पूस्त oppose कि अभ्ड के एक्जाम में वहां लिखने हैं वकुल मिलाकर जिए STEVE masking के लिए हम यहए नहीं के सकतें कि सिर्फ तीजी करने कफी आजए तो आपको यह वाला लिखने और यदि यह वाली चीज़ आजए तो आपको यह वाली चीज़ी लिखने है पहला है ability जिसका हिंदिय अन्वाद होता है योगेता आप इस्पेलिंग यहां से देख सकते हैं आराम से ability कार्थ है योगेता दूसरा है एबनॉर्मल मतलब एसामने नॉर्मल कार्थ सामने होता है एबनॉर्मल एसामने absence मतलब अनुपस्तिती acknowledgement इसका मतलब होता है पावती AC उसके बाद में knowledge K-N-O-W-R-E-D-Z-E और उसके बचार M-E-N-T acknowledgement इसके पावती भी कहा जाता है और post office के बाद सामने इसके कहा जाता है AD लगना उसके बाद में acquire AC-Q-U-I-R-E एक्वाइर का मतलब होता है अवाप्त करना मतलब अधिक रहन करना additional कार्थ है अतिरिक से ad hoc दो अलग-अलग spelling है AD और space HOC एड हो कार्थ है सादार थे एड़स्टमेंट समयोजन एड्मिनिस्ट्रेशन प्रसासन अगे देखते हैं appendix कार्थ होता है परिशेस पर और applicant कार्थ होता है आवेद के जैसे आप बात करते हैं एप्लिकेशन एप्लिकेशन का मतलब होता है और applicant मतलब आवेदर पत्र प्रसूत करने वाला होता है यह एप्रोवल अनुमोदन एकाउंट मतलब लेखा accountability जबाब देही या जिम्मेदरी उसके बाद में annual annual कार्थ होता है वार्षिक या सालाना एसेस कार्थ होता है परिसंपती एसोसियेशन कार्थ होता है शंगे और bad conduct का मतलब होता है आतरन bad कार्थ है बुरा या दूर और good conduct मतलब अच्छातरन सदातरन बोडी कार्थ होता है निकाय, ब्रिप कार्थ होता है संक्सिप्त करना या संक्सेप, केबिनेट कार्थ है मंत्री मंडल, केडर का अर्थ है शमवर्ग, केपिटल कार्थ होता है कुझी और राजदानी भी कहते हैं लेकिन यहां पारिवासिक सब्दावली में केपिटल कार्थ केश केश कैश है कि मतलब नकज़ और एक होता है इस का होता है प्रक्रण कि क्या हो गया है क्या रर्ण हो गया데 कंड़क्त मतलब आतरन है और कॉन्विन मतलब संयोजन Council परिशद क्रेडिट कार्ड होता है साख या उधार डिबार कार्ड होता है वर्जित करना या रोकना जैसे कई बार क्या होता है नकल आदी के प्रकरण में कुछ बच्चे पकड़े जाते हैं तो लोक से वायों के दूरा या जो भी परिक्षा लेने वाले जो से सब्सक्रान ह काता है प्रतिनियूक्ति एक आदमी के इस्थान पर आ और the कि आदमी की इस्थान खाली हो जगह खाली हो और उसकी इस्थान पर किसे डूसरी जगे से कोई वेक्ते कुछ दिनों के लिए लगा जाते हैं उसे या प्रतिन युक्ति कहा जाता है ड wellness रिषाब निश्पादन एफिसिएंसी कर्द होता है धक्सता इलेक्ट्रोल कर से निर्वाध्य सुची जिसे वोटर कहते हैं एंडॉर्स कार्थ है प्रिष्ट हंकन तरह अंकन करना इन्फॉर्स्मेंट कार्थ है प्रावर्तन और इवाल्यूसन कार्थ होता है मुल्यांकन एक्सक्लोसिव अनन्य या एकांतिक एक्सक्लोसन कार्थ होता है व्यक्ष्यात्मत और फेवरेबल कार्थ होता है अनु आधार्भूत या मौलिक गजट कार्थ है राजपत्रे ग्रांट कार्थ है अनुदान ग्रिवियंस वेंस कार्थ सहे सिकायत या प्रिवेदना गारंटी कार्थ है प्रत्याभूती या जवानत है है अधार्विक या विरासत है और यहां पर एस साइलेंट है और यहां कहें कि सहुलियत वर्ती जाती है या सुप्त कोरना रहा जाता है तो आहां मानुए आइडेंटिटी कार्थ होता है पहचान इलीगल आई यहां आई केपिटल है उसके बाद में दोनों एल स्मॉल है इलीगल कार्थ है एवेड या गैर कानूनी इंडेस्पेंसेबल मतलों एपरिहारिये जो बताया नहीं जा सकता ऐसे कोई कारण इसे कई वर क्या नहीं होता कि क कोई परिक्षा दी रद कर दी जाती है वहां लिखा जाता है एपरिहारिये कारणों के कारण से कारणों से परिक्षा को और आगामी समय तक के लिए आगामी कुछ समय तक के लिए इसे चाला जाता है तो वहां एपरिहारिये आर्थ होता है उसका इनिसियल कार्थ होता है ल जिसे बिल कहते हैं, इंस्पेक्शन कार्थ होता है, नीरिक्षन, इंटिग्रेशन का रथ है, एकी करण, इन्वेस्टिगेशन का रथ होता है, अनुसंधान या खोज, जर्नल, यह जर्नल नहीं है, जर्नल कार्थ से समाने होता है, यह जर्नल का रथ होता है, पत्री का, कर्थ होता है वेenser का रहत है कि नर्वो के आनुकूल क defence होता है आउद्थ से हुँ और प्रसर को आरत है जैख सकते हैं हराम से मैनिफेस्ट के लिए ठीक नहीं मिस्कलेनियस कार्थ होता है विविध्य, नेगलिगेंस कार्थ होता है अवहिलना, अवज्या या उपेक्षा करना, नोटिफिकेशन कार्थ होता है अधीशूचना, ओथ कार्थ होता है सपथ, अब्जक्ट कार्थ होता है उद्देश से, अब्जक्शन कार्थ होता है अपत् पर्टिसिपेट का अर्थ होता है भाग लेना जैसे स्कूल में कोई करीक्रम है तो उसमें आपने भाग लिया है तो कहा जाएगा कि इस बच्छे ने वहाँ पर पार्टिसिपेट किया था परमिट का अर्थ होता है प्रिंसिपल का अर्थ होता है सिद्धांते यहां देखिए मतलब प्रिंसिपल कार्थ होता है सिध्धांते प्रोवेशन कार्थ होता है परिविक्षा प्रोजेक्ट कार्थ है परियोजिना प्रोविजनल कार्थ है एस्थाई क्वालिफिकेशन कार्थ होता है अरहता या योग्यता क्वालिटी कार्थ होता है गुणवत्ता और क्वांटिटी कार्थ होता है मात्रा कि हमें रिजल्ट में नेकेवल क्वांटिटी तही है मतलब मात्रात्म गुरूप से नहीं हमें उसे क्वालिटी भी तही है मतलब बहु कोट किया कंतuke उधरन दिया random कारता है बीच-विच में से चुनना रिबेट होता है छूटदेना record कारता है अभी लेग एक खेल ca पॉनधार्भ रीउर्व यहाँ पर रिकोर्ड रिकोर्ड सेंग्शन कारता है तुछ करता कि नोकरी सबोर्डिनेट मतलब अधिनस्ते जो आपके मात्यत्त करमचारियों उनके लिए कहा जाता है सबोर्डिनेट सरप्लश अधिसेश एल्फ दर्सुची टेंडर कार्थ होता है निविदा टार्म कार्थ होता है अवधी या कार्येकाल हिसिस कार्थ होता है शोध प्रवंध ट्रस्ट कार्थ होता है नियास अल्टिमेट कार्थ होता है अंतिम या चरम यूनिक कार्थ होता है अपूर्वे या अनुपम यूटिलाइजेशन कार्थ होता है उप्योगिता और यूटोपिय कार्थ होता है आदर्स इस्थिति या काल सब तक के लिए आप अनुमति देवें नमस्ते शुक्रिया धन्यवाद जैहिन